आप लोग से निवेदन करना चाहता हूँ अगर आप लोग को भी पटना बीहार में काम करना है और हाई सेलरी पैकेज जर्म करना है यानि की पटना बीहार में जो अभी हमारे पास में सेलरी का अब्रेट आया हुआ है यहाँ पे देखी अगर मैं कैलकुलेशन किया हूँ ये इस्ट अमाउंट देखा जाए तो 26,000 रुपे तक आपका मासर करते हैं और वो भी पठना बिहार लोकेशन्स में राइट नाओ ये अमाउंट कम नहीं होता बिहार में अगर इतना अच्छा खासा सेलरी का ऑपर्चुनिटीज मिलता है ये बहुत ही बड़ा प्लेस पॉइंटेड बात है आपके साथ में शेर करूँगा कैसे आप लोग अच्छे सा समझ लीजे उसके बाद में आप लोग नेक्स्ट प्रासेस को फॉलो कर सकते हैं जितने भी सारे जॉब्स के एडवर्टीज में हम आपके साथ में शेर करते होते हैं वह बिल्कुल बिल्कुल फ्री होता है उसका कोई भी रजिस्ट्रेशन चार्ज या फिर फीस नहीं होता विकोज यहां पे पटना के लिए हाईरिंग है और यह पटना के लिए इंटर्व्यू का लोकेशन मैंने पहले ही मिंसन किया था आप लोग को बट इसका लास्ट डेट लास्ट प्राव सब कुछ आ गया है तो मिंस अगर आप लोग यह सोच लेँ कि आज कर लेंगे कल कर लेंगे परसो कर लेंगे नरसो कर लेंगे तो यह चीज़ें सोचते सोचते समय बीठी जाएगगा और वेकंशी क्लोज हो जाएगा फिर बाद में मत कही है आपने तो इनफॉर्मेशन ही नहीं दिया तो यह पर देखें यह जो इंटर्व्यू का लोकेशन है इंस्टाकार्ट सर्विस प्राइबेट लिम्टेड रिम्टेड कंपनी तरफ से यह जो है आपका बैरिया अंचल संपचक अनुमंडल पटनाई सदर पटनाई यह लोकेशन में आपका इंटर्व्यू होने वाला है बाग या पटना जो एड्रेस दिया जाएगा वहाँ पे आपको विजिट करना है लेकिन जॉब का लोकेशन कंकर बाग में ही रहेगा तो यहाँ पे देखें डी पोस्ट के लिए हाइरिंग किया जा रहा है तो यहाँ पे पोस्टिंग जो रहेगा आप लोग का डी यानि की मतलब ड्राइवर के साथ में बैठके जाना है पारसल की डिलिवरी करनी और वापस भी ड्राइवर के साथ में बैठके आ जाना है यह काम जितना लोग सोचते कि टॉफ है ना हाड है ना मैं नहीं मानता उतना हाड है इसलिए क्योंकि वेर हाउस से सामान लोड होता है सुब तो आपको रात हो जाता है तो आपका ड्यूटी दो वैसे खतम रहता है तो यहां पर देखो ड्यूटी सुबह साथ बज़े आपको हब में पहुंचना यह सेकेंड तींग यहां पर कोई भी अगर आप दिन का 10 डिलेवरी करते हो तो आपका 330 रुपे बनेगा बीस डिलेवरी करते हो तो 660 रुपे बनेगा उस बेसिस के आदार पर एक अनुमानित रेस्योज बगरा होता है राइट नाव 25 का मिनिमम टार्गेट बेसिस होता है तो 25 मल्टिप्रिकेशन 33 इंटू डिव चीजों को देख लेए तो आपको फुद पता चल जाएगा बेसिकली एटीन टू 25 थाउजेंड रुपीज अर्निंग पोटेंसियल राइट नाव पटना भी हार सो ड्यूटी सुबह साथ बल से विजिट करना पड़ेगा इसके बारे में ज्यादा कुछ कॉमिटमेंट नह है और यह अच्छा खासा है और फैसलिटीज मिल जाता बीकॉज जितने भी सारे लोग इंट्रस्टेड है और पटना भी हार में जौस फाइंडिंग कर रहे खोज रहे लिटरी वह लोग कॉल की जिए डॉली मेंटम को डिस्क्रिप्शन में नमबर और टॉकिंग इसे फास this to thank you so so much everybody for watching this videos